हेलो बच्चों, हमने अब तक पढ़े, पढ़ा था पुष्पक यान में कि किस तरह से राम है वो उस शूद्र शूद्र को देखने के लिए जाते हैं वन में और यान में बैठकर जाते हैं। तो उस पुष्पक यान की विशेषता देखी थी हमने, पढ़ी थी। और हमने देखा था कि राम है वो किस तरह से सीता की यादों में खो जाते हैं। तो पुष्पक यान भी अपनी, क्योंकि वो राम के मन के अनुसार संचालित हो रहा था, तो वो भी है वो दूसरी दिशा पकड़ लेता है। अब हम फिर चलते हैं, राम है वो खोए हुए हैं अपनी स्मृति में। तो क्षीर सागर की तरंगों से उठे हिमश्रृंग, उच्चता से कर रहे आकाश का मद भंग। दो समुद्रों बीच फैला मान दंडाकार, तोतला हिमगिरी प्रकृति सौंदर्य का गुरुभार। अनगिनत नदियां लहरती हिल रहे जो धार, शुभ्र पारसी झलकती प्रखर उनकी धार। तो यहाँ पर गुप्त जी कहते हैं प्रकृति का सुंदर दृश्य उन्होंने प्रस्तुत किया है। और कवि कहते हैं कि श्वेत हिमालय की सुंदरता, क्षीर सागर की तरंगों से उठे हिमशृंग। तो श्वेत हिमालय की सुंदरता एवं भव्यता का वर्णन किया है कि ऐसा प्रतीत होता है कि हिमालय की श्वेत उज्जवल चोटियाँ क्षीर सागर अर्थात दूध से भरे सागर से उठी भाप से बनी हों। और साथ ही हिमालय की चोटियों की ऊंचाई इतनी अधिक है कि मानो वे अपनी उच्चता से, अपनी ऊंचाई से आकाश की ऊंचाई का अभिमान भी भंग कर कर रही हो, अर्थात खत्म कर रही हो। दो समुद्रों बीच फैला मान दंडाकार, तोतला हिमगिरी प्रकृति सौंदर्य का गुरुभार। हिमालय पर्वत दो समुद्रों के मध्य दंडाकार आकृति में फैला हुआ है। श्वेत उज्जवल हिमालय की सुंदरता पूरे विश्व में अप्रतिम है, अद्भुत है। पूरी प्रकृति की सुंदरता का भार अकेले हिमालय के कंधों पर टिका है। अब कहने का मतलब यह है कि हिमालय का शिखर अत्यधिक सौंदर्य से परिपूर्ण है। ऐसा लगता है पूरी सृष्टि का भार है ना, भार सुंदरता का जिम्मा हिमालय के सौंदर्य में समाया है। तो आगे वो फिर हिमालय के सुंदरता का ही वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि अनगिनत नदियां लहरती हिल रहे जो हार, शुभ्र पारसी झलकती प्रखर उनकी धार। कि हिमालय की गोद से अनगिनत नदियां निकलती हैं जो समुद्र संपूर्ण देश में पवित्रता की प्रतीक मानी जाती हैं। इन पवित्र नदियों की धाराएं इस प्रकार मचलती हैं मानो सूर्य की रोशनी में अनगिनत हार चमकते हों, या फिर शुभ्र अर्थात निर्मल शुद्ध पारा चमचमा रहा हो, जिसकी चमक के समकक्ष या समक्ष अन्य सभी उपादान व्यर्थ हैं। तो यहाँ उपमा, उत्प्रेक्षा एवं शांत रस का प्रयोग हुआ है।
आगे बंद है अगला पद। देव देव तरुओं की कतारें हरित रेखा मात्र, घाटियाँ दुर्गम अलंकृत रूप लेखा मात्र, दूर उड़ते विहग जैसे नाचते हों बिंदु, और बादल राशि नभ में उमड़ आया उमड़ आया सिंधु, सब वनस्पतियाँ अचानक जग उठी, राम को जैसे बताने मग उठी। तो कवि कहते हैं कि राम अत्यंत मंत्र मुग्ध होकर प्रकृति के अद्भुत सौंदर्य का रसपान कर रहे हैं। कहीं उन्हें हिमालय की दीर्घ श्वेत उज्जवल शुभ्र चोटियाँ आकर्षित करती है तो कहीं देवदार के वृक्षों की कतारें, देवतरुओं की कतारें, देवदार वृक्षों की कतारें, हरित रेखा मात्र कतारें अत्यधिक ऊंचाई से देखने पर यह वृक्ष सिर्फ हरी रेखा खींची हुई सी प्रतीत होती हैं। घाटियाँ दुर्गम अलंकृत रूप लेखा मात्र, गहरी दुर्गम घाटियाँ उनमें बिछी हरियाली प्रकृति को अलंकृत ही कर रही हैं। दूर उड़ते विहग जैसे नाचते हों बिंदु। अब कहने का मतलब ये है कि घाटियाँ बड़ी गहरी हैं जिनमें उतरना बहुत कठिन है, लेकिन ऊपर से देखने पर हरे सौंदर्य में लिपटी प्रकृति की सुंदरता प्रदान कर रही हैं। आगे फिर वो कहते हैं, दूर उड़ते पक, हुए पक्षी राम को नृत्य करते हुए एक छोटे बिंदु के समान प्रतीत हो रहे हैं। और बादल राशि नभ में उमड़ आया सिंधु, और चारों तरफ आकाश में फैले हुए श्वेत बादल मानो आकाश में सिंधु सागर उमड़ा उमड़ आया हो। सब वनस्पतियां अचानक जग उठी, राम को जैसे बताने मग उठी। चारों तरफ वन में वनस्पतियां, पेड़ पौधे, वृक्ष, लताएं, फल फूल, सारी वनस्पतियां जागृत हो उठी हैं। हवा की मध्यम गति से सब में संचरित प्राण उत्सुक हैं राम को मार्ग बताने के लिए। कहने का मतलब ये है कि कवि बता रहे हैं कि वन का अलौकिक अपार सौंदर्य राम की दृष्टि पाकर और भी निखर गया है। तो यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार एवं प्रसाद गुण का प्रयोग हुआ है बच्चों। अगला है, अवधपति श्री राम आए, स्वर हुआ गूंज कर गतिमान जो निर्झर हुआ। राम की तंद्रा हटी कुछ और आया ध्यान, चल पड़ा अति क्षिप्र गति से पूर्व पथ को यान। साथ लक्ष्मण के पिता का मान कर आदेश, गए विश्वामित्र के संग यह है यही वह देश। तो जगदीश गुप्त कहते हैं कि श्री राम शूद्र मुनि की तलाश में आकाश मार्ग द्वारा उन्हें खोजने के लिए निकले। आकाश मार्ग पर विचरण करते हुए उनका प्रकृति के अनंत सौंदर्य से परिचय होता है। बहुत से दृश्य एवं प्रसंग उनके उन्हें विगत में भी ले जाते हैं, किंतु इस समय वन मार्ग से गुजरता हुआ यान वनस्पतियों को आकर्षित करता है। वन की वनस्पतियों के मध्य एक ही स्वर गुंजायमान होता है कि अवधपति राम आए हैं। अवधपति श्री राम आए स्वर हुआ। और ये स्वर जैसे ही गुंजरित होता है, गूंज कर गतिमान जो निर्झर हुआ, गूंज कर गुंजायमान होता है कि अवधपति राम आए हैं। जैसे ही स्वर गुंजरित होता है, झरने और भी द्रुत गति से गतिमान उठते हैं, बहने लगते हैं। राम की तंद्राहटी, झरनों के तेज गतिमान स्वर से वातावरण में चारों तरफ यही स्वर प्रतिध्वनित हो रहा है कि अवधपति अयोध्या के स्वामी राम आए हैं। कवि आगे कहते हैं कि वन में जब प्रकृति द्वारा इस तरह स्वर उठता है तो राम की तंद्रा अर्थात सो जिस सोच में वे डूबे हुए थे वह टूट गई। कुछ और आया ध्यान, चल पड़ा अति क्षिप्र गति से पूर्व पथ को यान। उन्हें अचानक ही कोई और बात ध्यान में आती है। उनकी सोच एवं ध्यान से संचालित उनका यान अचानक पूर्व दिशा की ओर चल पड़ता है। राम को पूर्व दिशा में आगे बढ़ते हुए स्मरण होता है कि यह वही मार्ग है। राम लक्ष्मण के पिता का मानकर आदेश, गए विश्वामित्र के संग यह है यही वह देश। तो राम को पूर्व दिशा में आगे बढ़ते हुए यह स्मरण होता है कि यह वही मार्ग है जहाँ पिता दशरथ का आदेश मानकर भ्राता लक्ष्मण एवं गुरु विश्वामित्र के साथ इस देश को वे गए थे। प्रकृति के माध्यम से यहाँ पर विगत स्मृतियों के आधार पर राम को सभी बातें हैं वो स्मरण हो आती हैं। तो जानो मानो आदि होने की वजह से यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। अगला बंद। थी यहीं बैठी कहीं धरकर शिला का रूप, मथ रहा था मन अहल्या का विगत विद्रूप। दाम ने छूकर उसे जैसे किया गत, राम ने, दाम ने है कि यहाँ पर राम होगा शायद, राम ने छूकर उसे जैसे किया गतशाप, याद सब आने लगा इतिहास अपने आप। एक नारी को सुगति दी, एक को परिताप परिताप, छोड़ जाऊंगा जगत पर कौन सी मैं छाप। तो कवि गुप्त जी कहते हैं कि श्री राम पूर्व दिशा में चलते हुए स्मरण कर रहे हैं कि यह वही देश है जहाँ मैं भाई लक्ष्मण एवं गुरु विश्वामित्र के साथ पिता के आदेश से आया था। उन्हें वे सारी बातें स्मरण आती है जो उस समय घटित हुई थी, जिसमें अहिल्या का वह भयानक श्राप था जिसके कारण वह पत्थर शिला बन गई थी। मथ रहा था मन अहल्या का विगत विद्रूप। राम उस मार्ग पर चलते हुए वही स्मरण कर रहे हैं। यही कहीं वह जगह थी जहाँ अहिल्या पत्थर बनी बैठी थी और उसके दुख से दुखी राम का मन अत्यधिक अशांत था। राम ने छूकर उसे जैसे किया गतशाप, राम ने अहिल्या को छूकर उसे पुनः नारी रूप प्रदान किया तथा विगत में मिले भयंकर शाप से मुक्त किया कराया। याद सब आने लगा इतिहास अपने आप।
और उस जगह को देखकर श्री राम को अपने आप ही सारा इतिहास याद आने लगा। उन्हें याद आता है कि उनके छूने से पत्थर बनी एक नारी शाप मुक्त हुई थी, जिसे उन्होंने पुनः जीवन एवं गत, नवगति प्रदान की थी। एक नारी को सुगति दी, एक को परिताप। तथा दूसरी तरफ़ उन्हें अपनी पत्नी सीता की याद आती है, जिन्हें उन्होंने न चाहते हुए भी भयंकर पीड़ा पहुंचाई थी। एक नारी को सुगति और दूसरी को पीड़ा देकर आखिर वे स्वयं अपनी कौन सी छवि संसार के समक्ष प्रस्तुत करना चाहते हैं? छोड़ जाऊँगा जगत पर कौन सी मैं छाप। कवि बताते कि राम इन्हीं भावों के उतार चढ़ाव में स्वयं को दोषी मानते हुए कह रहे हैं कि आखिर वे संसार को अपने कृत्यों द्वारा क्या संदेश देकर जाएँगे। तो ये तो थे आपकी पुष्पक यान का। अगला फिर हम कल करेंगे बच्चों। धन्यवाद।